स्वदेशी पांचवीं पीढ़ी के लड़ाकू विकास परियोजना advanced medium combat aircraft AMCA के निर्माण के लिए भारत का महत्वाकांक्षी प्रयास दिसंबर तक क्रिटिकल डिज़ाइन रिव्यू सीडीआर को पूरा करने के लिए तैयार है और सुरक्षा पर कैबिनेट समिति सीसीएस से परियोजना की मंजूरी के बाद की उम्मीद है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के तहत आने वाली एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी एडीए के अधिकारियों के अनुसार एएमसीए के परियोजना निदेशक डॉक्टर ए के घोष ने पिछले सप्ताह डेफएक्सपो 2022 में बोलते हुए कहा, परियोजना की मंजूरी मिलने के बाद तीन साल में पहला प्रोटोटाइप और उसके बाद एक से डेढ़ साल में पहली उड़ान शुरू की जा सकती है। सीडीआर एक महत्वपूर्ण पहलू है जहां डिजाइन को जमने से पहले सत्यापन के लिए परीक्षणों की एक श्रृंखला के माध्यम से रखा जाता है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एचएएल, जो परियोजना के लिए उत्पादन एजेंसी है, ने विनिर्माण गतिविधियों की शुरुआत की है। एएमसीए की परिकल्पना 25 टन के दोहरे इंजन वाले स्टील्थ विमान के रूप में की गई है, जिसमें आंतरिक हथियार बे और डायवर्टलेस सुपरसोनिक इंटेक है, जिसे पहली बार भारत में विकसित किया गया है। इसका इरादा 1500 किलोग्राम पेलोड की आंतरिक ढुलाई और 6500 किलोग्राम आंतरिक ईंधन के साथ 5500 किलोग्राम बाहरी पेलोड का है। सितंबर की शुरुआत में सीसीएसएल सीएएम के दो के विकास के लिए मंजूरी देता है, जो वर्तमान से बड़ा और अधिक सक्षम लड़ाकू है। एचएएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सीबी अनंतकृष्णन ने डेफएक्सपो में कहा, हम 2025-26 में पहला प्रोटोटाइप देने में सक्षम होंगे और 2026-27 में पहली उड़ान भरेंगे। नौसेना एलसीए के वन परियोजना के परियोजना निदेशक पी थंगावेल ने कहा कि आईएएफ मिराज 2000 के लिए एक प्रतिस्थापन चाहता था क्योंकि इसके निर्माता फ्रांस ने भी उन्हें चरणबद्ध तरीके से हटा दिया है और एलसीए mk2 इसका प्रतिस्थापन है। हमारे पास अगले तीन वर्षों में पहला प्रोटोटाइप होना चाहिए। इसमें एलसीए की तुलना में बहुत अधिक पेलोड ले जाने की क्षमता है और इंजन पर्याप्त जोर देता है और बहुत विश्वसनीय भी है, उन्होंने एक्सपो में डीआरडीओ स्टॉल पर बातचीत में कहा। एलसीए mk2 के project director doctor V Madhusudan Rao ने कहा कि mk2 को आठ माइनस दस beyond visual range missile BVR ले जाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। एलसीए mk2 वर्तमान एलसीए वेरिएंट और एलसीए mk1A की तुलना में भारी और अधिक सक्षम विमान होगा, जिनमें से तिरासी को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL के साथ अड़तालीस हजार करोड़ रुपए के सौदे के तहत अनुबंधित किया गया है। आईएएफ ने एलसीए mk2 के छह स्क्वाड्रन खरीदने की प्रतिबद्धता जताई है।
mk2 को जनरल इलेक्ट्रिक जी चार सौ चौदह इंजन द्वारा संचालित किया जाएगा, जो L C A M K one और एम के एक ए को शक्ति देने वाले जी चार सौ चार इंजन के चौरासी किलोन्यूटन थ्रस्ट की तुलना में अट्ठानवे किलोन्यूटन थ्रस्ट पैदा करता है। इस पर डॉक्टर राव ने कहा कि जी चार सौ चौदह इंजन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा जीई से प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के साथ भारत में निर्मित किया जाएगा। AMCA का विकास दो चरणों में किया जाना है, जी चार सौ चौदह इंजन के साथ Mk1 और सहयोग से विकसित किए जाने वाले अधिक शक्तिशाली इंजन के साथ mk two. L C A M K दो कैनार्ड से युक्त एक हज़ार तीन सौ पचास मिलीमीटर लंबा है और Mk1 के 3500 केजीएस की तुलना में 6500 केजीएस का पेलोड ले जा सकता है।